Madhya Pradesh के जिला मुख्यालय सिवनी में पानी की समस्याओं को लेकर गुरुवार 2 मई को भाजपा के सभी पार्षद सिवनी कलेक्टर से मिलने कलेक्ट्रेट पहुंचे और उन्होंने अपनी समस्या को रखते हुए कलेक्टर को बताया कि पिछले 2 सालों से गर्मियों में पानी की समस्या सिवनी शहर के 24 वार्डों में रहती है। वहीं 64 करोड़ की लागत से जो जल आवर्धन योजना की डिजाइन और पाइपलाइन बिछाई गई है वह पुराने जमाने के हिसाब से बनाई गई है, जिसमें कहीं 10 मिनट नल आता है तो कहीं 15 मिनट। वहीं नवरात्रि जैसे त्योहार में भी नगर पालिका का पानी का सप्लाई नहीं कर पाना अत्यंत खेद का विषय है। समस्या सुनने के बाद कलेक्टर ने नगर पालिका अधिकारी को बुलाया और इस पानी की समस्या को जल्द से जल्द हल करने की बात कही। आपको बता दें कि सिवनी नगर पालिका पर कांग्रेस का कब्जा है, जिस पर कांग्रेस के नगर पालिका अध्यक्ष सफीक खान काबिज है।
जी भैया, यहाँ का आने का कारण और क्या बात हुई कलेक्टर साहब से?
यहाँ आने का मूल कारण पानी की समस्या को लेकर है। नगर में विगत 2 वर्षों से जब से नई परिषद का गठन हुआ है, हम लगातार अवगत कर रहे हैं कि आपकी जो जलावर्धन की डिजाइन है वो पुरानी डिजाइन से भी बदतर है और नगर में कई क्षेत्रों में पानी आ ही नहीं रहा है। कहीं 10 मिनट नल आता है, कहीं आता नहीं। और विगत अभी नवरात्रि जैसे पर्व में इन्होंने हमको पानी नहीं दिया। तो उस विषय को लेकर के हमने हमारे वरिष्ठों से बात किया और सभी पार्षद वहां कल बैठे और सबने ये निर्णय लिया कि समस्याएं तो बहुत हैं, लेकिन मूलभूत समस्या जो पानी है उसका निपटारा होना चाहिए। इसी कारण माननीय जलाध्यक्ष जी, माननीय कलेक्टर महोदय के पास हम आए थे और हमने अपनी बात को रखा कि त्वरित इस समस्या का निदान होना चाहिए।